Wow, what a documentary. I mean, I don't have words to express my emotions. Child artist ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जिस पर हम videos बनाते आए हैं। इवन हमारे चैनल पर Top के मोस्ट व्यूड videos में Child Artist पर बने कुछ videos ही हैं। First Act नाम है इस documentary ड्रामा का, जिसे इतने पावरफुल वे में प्रेजेंट किया गया है कि आपको फील नहीं होगा कि एक फिल्म नहीं है, सीरीज नहीं है, एक documentary है। और इस documentary का जो सेंटर फोकस है वो आज के समय से इतना रिलेटेबल है कि पूछिए मत, जहां हर माँ बाप बचपन से ही बच्चों को टीवी सीरियल्स, एड्स, मूवीज में काम करने के लिए तैयार करने लगते हैं। कास्टिंग डायरेक्टर मुकेश छाबड़ा ने बताया था कि उनके पास दिन में तीन चार फोन ऐसे माँ बाप के भी आते हैं जो कहते हैं कि हमारा बच्चा छः महीने का हो गया है, उसके लिए कुछ करिए। तो इस documentary सीरीज में रियल Child Artist की कहानी को रियल वे में दिखाया गया है, यानी यहाँ कोई लाइट्स कैमरा एक्शन जैसा नहीं दिखाया गया है। यहाँ इन Child Artist के रियल के स्ट्रगल को सामने लाया गया है। दो चीजें दिखाई गई हैं। पहला कि जो फ्रेशर बच्चे हैं उनके माँ बाप कैसे अपने बच्चों के बचपन को छीनकर अपने सपने उन पर थोपते हैं और उन्हें टीवी पर लाना चाहते हैं। दूसरी कहानी है उन पॉपुलर Child Artist के जिन्होंने एक पॉपुलैरिटी तो पहले ही पा ली थी, लेकिन उसके बाद वो वापस उसी कंडीशन में आ गए जहां वो पहले थे। इसमें अनेकों Child Artist की कहानी दिखाई गई है, तो कुछ एस्टेब्लिश्ड चाइल्ड एक्टर्स के इंटरव्यूज दिखाए गए हैं जो अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हैं, जैसे जुगल हंसराज, सारिका, दर्शल सफारी, परिजान दस्तूर। वहीं child artists like Yuvraj Shastri, Nidhi Shastri, Ekta Maithai, Saloni और अद्रिजा सिन्हा जो ऑलरेडी काफी काम कर चुके हैं, उनके स्ट्रगल को भी दिखाया गया है। इसी documentary ड्रामा पर आज की चर्चा रहेगी जिसका नाम है First Act. आम लोगों को जहां मुंबई सपनों की नगरी लगती है, तो एक्टर्स इन सपनों के राजा रानी। सबको लगता है कि 20 सेकंड के एड में जो क्यूट सा बच्चा दिखा है वो कितना लकी है जो इतनी सी एज में टीवी पर आ गया, लेकिन देखने वालों को क्या पता कि कैसे उसके बचपन को छीन कर उसके माँ बाप ने उसे पैसों की मशीन समझकर उससे ये एड्स करवाए हैं। टीवी सीरियल में करोड़पति घर की बहू का रोल करने वाली एक्ट्रेस कैसे पैकअप के बाद घर जाते समय राशन खरीद कर ले जाती है और अपने वन बी एच के फ्लैट में अपने बूढ़े माँ बाप को पाल रही है, जिसे सीरियल में आदर्श बहू के रूप में हम देखते हैं, वो रियल में बेचारी पैसों की तंगी के कारण अपनी रियल शादी भी नहीं कर पा रही है। एक आम दर्शक क्या समझेगा कि क्राइम पेट्रोल के कई एपिसोड्स में दिख चुका वो Child Artist रियलिटी में अपने स्कूल की फीस ना दे पाने के कारण स्कूल से निकाल दिया जाता है। रियलिटी शोज को एंजॉय करने वाले कहां समझ पाएंगे कि जिस बच्चे के डांस पर सारे जजेस ने खड़े होकर बच्चे के उज्जवल भविष्य की भविष्यवाणी कर डाली थी, वो कई साल स्ट्रगल करने के बाद, ऑडिशंस देने के बाद सिर्फ एक छोटा सा डांस क्लास ही खोल पाया। ये सीरीज आपको इस चकाचौंध भरे टीवी फिल्म्स के पीछे की दिल को झंझोड़ देने वाली सच्चाई से रूबरू कराती है।
सबसे पहले कहना चाहूंगा ब्यूटीफुली प्रेजेंटेड। मेरे पास शब्द नहीं है कि इस तरह के सब्जेक्ट को इस वे में भी बनाया जा सकता है और इस इफेक्टिव तरीके से प्रेजेंट भी किया जा सकता है। शुरुआत के दो एपिसोड्स आपको थोड़ा सा कंफ्यूज कर सकते हैं या थोड़ा आपको लगेगा कि कहीं मैं समय तो नष्ट नहीं कर रहा हूं, बट have patience, ये सीरीज आपको बिल्कुल निराश नहीं करेगी। शुरुआती एपिसोड्स में एस्टेब्लिश्ड Child Artists और फ्रेशर Child Artist और उनके पेरेंट्स की सोच को दर्शाया गया है। हालांकि ये सब थोड़ा-थोड़ा आगे के एपिसोड्स में भी चलता रहता है, लेकिन थर्ड एपिसोड से फिर गुत्थियां खुलनी शुरू होती हैं। कैमरा Child Artist के जीवन की गहराइयों में घुसना शुरू कर देता है और उनके दुख, दर्द, स्ट्रगल, घरेलू परिस्थितियां, उम्मीदें, सपनों को परत दर परत दिखाने का काम शुरू होने लगता है। ऐसा फील होता है कि कुछ सीन्स प्रॉपर शूट किए गए हैं, बट कई शॉट्स बिना बताए भी डाले गए हैं जो कहानी की ओरिजिनलिटी को बरकरार रखते हैं। एकता मैथई नाम की एक्ट्रेस हो या सलोनी की कहानी, ये सब एक समय पर आकर आपको रुला देंगी। एकता मैथई जो क्राइम पेट्रोल, गुनाह और लाल इश्क जैसे शोज कर चुकी है, उनके स्ट्रगल को दिखाया गया है, जहां कई बार स्क्रिप्ट समझाते हुए उसे ऑकवर्ड मोमेंट में देखा जा सकता था, जब उसे डबल मीनिंग डायलॉग्स बोलने को कहा जाता था, या कई बार जब रेप सीन्स के लिए उसे बोला जाता तो जिस प्रकार से उसके चेहरे पर मजबूरी के भाव दिखते हैं, या जिस प्रकार से वो अपने माँ-बाप को लेकर भी एक बात बोलती है कि उसके माँ-बाप ने कभी मना नहीं किया रेप सीन्स के लिए, तो अगेन माँ-बाप पर एक क्वेश्चन मार्क तो लगता ही है। लेकिन फिर एक बेटी होकर अपने माँ-बाप को पालना, उनका ध्यान रखना, जिसके लिए उसे वो शोज भी करने पड़ते हैं जिसमें वो कंफर्टेबल नहीं है। मतलब एक एक कहानी अंदर से झंझोड़ देती है। डिफरेंट टाइप्स के रियल माँ बाप के शॉट्स को यूज़ किया गया है जो अपने बच्चों के साथ उन्हें ऑडिशंस दिलाने आते हैं। उनकी थिंकिंग, उनकी सोच बहुत कुछ क्लियर कर देती है कि जाने अनजाने ये माँ बाप अपने बच्चे के उस बचपन का सर्वनाश कर रहे हैं जो उन्हें दोबारा कभी नहीं मिल पाएगा। इस documentary में famous child artist Hetal Gada की जर्नी और प्रेजेंट सिनेरियो को दिखाया गया है। मुझे वो दृश्य बहुत शॉकिंग लगा जब उसे पहले नॉर्मल घर के कपड़ों में दिखाया जाता है, जहां ऐसा लगता है जैसे वो एक छोटी बच्ची हो, लेकिन शूट स्टार्ट होने से पहले मेकअप में उसकी मांग भरी जाती है, साड़ी पहनाई जाती है और फिर वो एक बहू बनकर शॉट देती है। पता नहीं क्यों बट मुझे ये एक हार्ट ब्रेकिंग सीन लगा, जहां फर्स्ट टाइम फील हुआ कि यार ये बच्चों के साथ क्या हो रहा है, इनके बचपन में इन्हें क्या से क्या बना दिया जाता है सीरियल्स में। I know ये एक्टर के लिए एक आम बात है, बट पता नहीं मुझे ऐसा लगा जैसे इसे कहते हैं बचपन छीनना। वहीं हेतल की अपनी स्टोरी भी है, जहां वो उसके रिलेटिव भाई बहन जो अगेन छोटे मोटे रोल्स करते रहते हैं, उनके लिए हेतल की सोच। I mean last episode में जो सीन है जहां हेतल का भाई और वो रो पड़ते हैं, इस स्थिति को देखकर वो निश्चित तौर पर आपको भी रुला देगी, क्योंकि यहां ना एक्टिंग नहीं थी, ये सब रियल में फील किए गए भाव थे, कोई स्क्रिप्टेड डायलॉग नहीं थे, ये दिल के अंदर जो भरा पड़ा था वो शब्दों के रूप में बाहर आ रहे होते हैं। इसी तरह सलोनी की कहानी को भी दिखाया गया, जिसने बचपन में ही सक्सेस का स्वाद चख लिया था, लेकिन बड़े होकर उसकी वो कॉमेडियन वाली छवि नहीं जा पा रही थी, जिसका खामियाजा उसे भुगतना पड़ रहा था कि उसे कोई दूसरे रोल ऑफर कर ही नहीं रहा था।
अच्छा, सलोनी के मोटे से पतले होने तक को दिखाया गया है, तो आप सोच सकते हैं कि डायरेक्टर ने इस documentary को बनाने में कितना समय दिया होगा। एक जगह सलोनी कहती है कि जहां काम मांगने जाते हैं तो वो पूछते हैं कि सोशल मीडिया पर आपके कितने फॉलोअर्स हैं, तो सोशल मीडिया फॉलोअर्स पर भी डिपेंड करता है कि आपको काम मिलेगा या नहीं। तो वो आगे कहती है कि इसीलिए मैं कुछ ना कुछ सोशल मीडिया पर डालती रहती हूँ, हालांकि ये मुझे पसंद नहीं। रोनिश की कहानी उसके माँ बाप के लिए आपके मन में नेगेटिविटी भर देगी। बच्चे के फेम में अपनी प्रसिद्धि ढूंढना, बच्चे पर अपने उन सपनों को लादना जो वो खुद पूरा नहीं कर सके, ऐसे अनेकों बातें रोनिश की कहानी में फील होती है। एक मौके पर तो आकर रोनिश के माँ बाप पर इतना गुस्सा आ जाता है जब इंटरव्यू करने वाली पूछती है कि आपको नहीं लगता ये चाइल्ड लेबर है, जिस पर वो कहती है हम इसके लिए लेबर बने हुए हैं, हम इसके सपनों को पूरा करने के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं। जबकि इससे पहले के सारे सीन्स में रोनिश का भोलापन, उसकी मासूमियत देखने को मिलती है, जहां साफ फील होता है कि किस प्रकार से उसके माँ बाप उस पर एक्टर बनने का सपना थोप रहे हैं। रात दिन बस यही बताते रहते हैं कि बेटा ऑडिशन में ऐसे खड़े होना है, ऐसे बोलना है, ये करना है, वो करना है। इवन बच्चा कई बार तो रो पड़ता है, लेकिन इन जैसे माँ बाप को कोई फर्क नहीं पड़ता। I am not sure कि रोनिश के माँ बाप ने ये documentary करने के लिए हाँ कैसे कर दी, क्योंकि I am sure इसके बाद उन्हें कोई अच्छी नज़रों से तो नहीं देखेगा। स्क्रीन प्ले इतना पावरफुल है कि आप पलक नहीं झपका पाएंगे। एकता मिठाई को जब रेप दृश्य समझाया जाता है तो वो जिस तरीके से अनकंफर्टेबल थी, उसके बाद केवल ऑडियो के माध्यम से जैसे उस रेप सीन को सुनवाया जाता है, वो ऐसा लगता है जैसे सच में एकता के सपनों का रेप हो रहा हो। ना चाहते हुए भी उसे कितना कुछ सहना पड़ता है ताकि वो पैसे कमा सके। इसी प्रकार से रोनिश का एक दृश्य है जहां वो खिलौने से खेल रहा होता है, बैकग्राउंड में उसके माँ की आवाज आती है, बेटा ऑडिशन की तैयारी कर लो। रोनिश कहता है मैं खेल रहा हूं। फिर उसकी मम्मी और पापा की आवाज आती है जहां वो उसे कहीं घुमाने का, कहीं खाने का लालच देते हैं कि ये देंगे, तू ऑडिशन की तैयारी कर ले, टीवी पर आना है कि नहीं। और फिर बच्चा कुछ देर तक टकटकी लगाए माँ बाप की ओर देखता है और फिर मायूस होकर चला जाता है, लेकिन कैमरा उस खिलौने पर कुछ देर रह जाता है जो एक्चुअली में इतना इंपैक्ट डालता है दृश्य में कि आप पूछिए मत। बिना कुछ बोले यहाँ फील होता है कि कैसे इस बच्चे के बचपन को इनके माँ बाप ने स्वाहा कर दिया। वो खिलौना एक अलग कहानी बयां कर देती है। Brilliant screen play. Documentary के लास्ट के एक दो एपिसोड्स में एंट्री होती है उस बच्चे की जो 10 साल की एज में न केवल Bollywood बल्कि Hollywood में भी अपना दबदबा बना चुका था। वो था स्लम डॉग मिलियनेयर का Child Artist अजहरुद्दीन मोहम्मद इस्माइल, जिसकी प्रसिद्धि उसकी मां को नहीं भाई और उसे वापस औरंगाबाद के स्लम में ले गई। हालांकि उसके डाउनफॉल के रीजंस उसका ड्रग्स लेना, पुलिस द्वारा ड्रग्स केस में पकड़े जाना इत्यादि भी था। जब ये टीम उसके औरंगाबाद वाले घर जाती है तो वहां जब उस बच्चे को दिखाया जाता है जो 23-24 साल का हो चुका था, वो एकदम अलग था। आज उसे कोई नहीं पहचानता। वो Child Artist जिसने उस फिल्म में एक अहम भूमिका निभाई थी, जिसे 8 ऑस्कर प्राप्त हुए थे, वो child artist Slumdog Millionaire से वापस स्लम में चला गया।
एक सीरियल के डायरेक्टर का भी इंटरव्यू दिखाया जाता है, जिसमें वो कहते हैं कि हम फिल्मों और सीरियल्स की शुरुआत में दिखाते हैं कि इसे बनाते हुए किसी जानवर को नुकसान नहीं पहुंचाया गया है। उसी तरह से काश ये भी लिख पाते कि इसे बनाते हुए किसी Child Artist को भी नुकसान नहीं पहुंचाया गया है। मैं तो कभी अपने बच्चों को इस फील्ड में नहीं लाऊंगा। सोचिए, एक सीरियल का डायरेक्टर ये बात समझता है जो अपने बच्चों को कभी भी सीरियल में ला सकता है, लेकिन उन बच्चों के माँ-बाप ये बात नहीं समझते जिनके बचपन को रौंदते हुए वो उसे प्रसिद्धि दिलाने का सपना देखते हैं। यहाँ हम एक्टिंग की बात नहीं कर सकते क्योंकि किसी ने एक्टिंग की ही नहीं है। हाँ, Child Artist के माँ-बाप आदि को थोड़ी गाइडलाइंस मिली होंगी कि ये सब करना है, बट इन एक्टर्स ने एक्टिंग नहीं की बल्कि अपनी रियलिटी सामने रख दी है। बीजीएम बहुत ही प्यारा है, कुछ गीत भी है जो दृश्य पर सटीक बैठते हैं। दीपा भाटिया का डायरेक्शन कमाल का है। क्रिएटिव प्रोड्यूसर अमोल गुप्ते हैं जिन्होंने अपनी फिल्मों में अनेकों Child Artist से काम निकलवाया है। उसके कुछ संवाद बेहद सुंदर हैं, लाइक वो कहते हैं, मैं बच्चे के अंदर के आर्ट के खिलाफ नहीं हूं, लेकिन उसका बचपन खत्म करके ऐसा हो तो मैं उसे सपोर्ट नहीं करूंगा। मैं इस वीडियो में आधे घंटे और बोल सकता हूं, बट फिर आप documentary में क्या देखेंगे। और जितने कलाकारों को इसमें दिखाया गया है उन्हें सपोर्ट कीजिए, उन्हें सोशल मीडिया पर फॉलो कीजिए और फिल्म इंडस्ट्री से भी अपील है कि हो सके तो इन्हें काम दीजिए। इनकी रील की कहानी और रियल लाइफ के उतार चढ़ाव में जमीन आसमान का अंतर है। इन मेकअप किए चेहरों के पीछे एक भारी मन भी है जो बहुत से सपने, बहुत से रिस्पॉन्सिबिलिटीज लिए हुए है। Please watch First Act on Amazon Prime. Have a nice day.